चायम की जो वार्दाते हैं दिन पर दिन इतनी बढ़ती जा रही है कि बच्चों का मतलब लग रहा है कि एजुकेशन सिस्टम ना पता नहीं कहां से कहां जा रहा है नीट वाला जो भी थपला सुनने को मिले ही होगा अगर आप लोगों को अगर आप न्यूज वगेरा देखते हैं अगर आप थोड़ा सा अवेर हैं जुकेशन सिस्टम को लेकर कि इतने सारे बच्चे जो है वो पास हुए अब पास होना बड़ी बात नहीं है लेकिन सेम नॉर्मलाइजेशन करके पास कर दिया गया मतलब फुल-फुल मांग से दिये गए कहीं ना कहीं पार्शालिटी जो है वो रिजल्ट में देखी गई तो जितने भी नीट वाले स्टुडेंट्स है ना मेरे जिन्होंने पेपर दिया देखो नेग्रिटिव तो नहीं होना है और एक तरह से यही है कि रिजल्ट जो है वो तो चलो जो अभी गवर्मेंट लगी हुई है वैसी लोग क्या गरते वो पता नहीं चलता है वो बट फिर भी जो चीज़े अभी लोगों की रहनी है पेपर जो है वो दुबारा होने की चांसिस तो नहीं है मतलब इतनी ज़्य चल रही है इतना जादा बच्चों जबकि महना जो है को सबके सब करते हैं सबका सेम एफट रहता है सबके सेम प्रपरेशन लेवर होता है फिर भी कुछ चीजे जो है वो रिजल्ट में निकल कर सामने जिसे साफ साफ पता लगता है कि कहीं नहीं घपला हुआ है कहीं चीज करने वाली है जहां पर यह चीज पता लग रही है कि हम उपने की शेंटर से जो है मतलब एक ही सेंटर से दो डो टॉपर जो है वो निकले हैं तो यह कहीं ना कहीं थोड़ी सी कुछ चीज उखना वह नियूस पेपर वाले भी गन्फ्यूज है कि और कई टीचर्स भी है कि यह कैसे हो सकता है यह कुछ चीजे जो है वो थोड़ा सा शक डलवा रहे हैं दिमाग में कि ऐसा पॉसिबल है क्या तो कहीं नगए एडुकेशन सिस्टम बिगड़ता जा रहा है मतलब बच्चों का ऐसा दिमाग लोगों ने खराब कर रखा है और नॉर्मल हो गया है यह चीज करना कि हाँ पेपर लिया कैंसल हुआ लिक हुआ चीटिंग होई ग्रेशी में मांग सादों को दे आदों को ऐसी फैल कर दिया आदों जो महनत क जा रहा है ना क्या बूलू मैं आप लोगों को कि एक मन में यह भी आ जाता है कि यह पढ़ाई बड़ाई छोड़ करना अच्छा वलो कुछ ऐसा काम कर लेते हैं शॉटकट वाला चाह पर पैसे भी यह और थोड़ा आदे तो यूट्यूब में लग रखें हैं बच्चे कि